नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BTH brother education. My name is Amin Nazir. आप सभी का स्वागत करते हैं इस YouTube channel BTH brother education पर। तो इसमें दोस्तों हम लोग देखने वाले हैं मैकडूगल साहब जो सिद्धांत दिए थे उसी के बारे में इसमें देखेंगे। देखिए दोस्तों, इसमें से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, आप लोग इसको बेहतर से बेहतर समझने की कोशिश कीजिएगा। इससे पहले थॉर्नडाइक, स्किनर और पावलोव का और चार शिक्षण विधि जो होती है, किंडरगार्टन विधि, मारिया मॉन्टेसरी विधि, ये सब का लेक्चर हो चुका है। इसके डिस्क्रिप्शन या प्ले लिस्ट में ज़रूर जाकर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर कह रहा है मैकडूगल का सिद्धांत। तो मैकडूगल का सिद्धांत जो दिए थे किस पर दिए थे? संवेगात्मक विकास, यानी संवेगात्मक विकास का जो अगर कहा जाए कि किसने दिया था सिद्धांत, तो मैकडूगल साहब ने दिए थे। देखिए संज्ञानात्मक विकास दूसरा हो गया। संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जो दिए थे वह दिए थे जीन पियाजे ने। लेकिन संवेगात्मक विकास का सिद्धांत कहा जाए तो वह किसने दिया था? मैकडूगल साहब। जीन पियाजे और वाइगोत्स्की और कोहलर्स जो है उन लोगों का क्लास नेक्स्ट वीडियो में जरूर लेकर आएंगे, बेहतर से बेहतर उसमें से भी क्वेश्चन बनता है। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है संवेग, यानी संवेगात्मक विकास जो किससे बना है? संवेग से बना है। संवेग यानी इमोशन। इमोशन आप लोग जानते ही होंगे क्या होता है, प्रेम, भय, क्रोध, ये सब जो होता है इमोशन होता है। इमोशन जो शब्द बना है किससे बना है, ये भी क्वेश्चन पूछता है। इमोवर्स जो लैटिन शब्द है उससे जो बना है, कौन सा शब्द बना है? इमोशन शब्द बना है। किससे बना है? इमोवर्स शब्द जो लैटिन भाषा का है। संवेग का अर्थ क्या होता है? यानी हलचल, शरीर में जो हलचल उथल पुथल होता है, जैसे प्रेम, भय, क्रोध आदि। जैसे कि मान लीजिए प्रेम होता है, भय होती है, क्रोध आता है, तो देखिए शरीर में क्या होती है, उथल पुथल होने लगती है, हलचल होने लगती है। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं? संवेग कहते हैं। जो चौदह मूल प्रवृत्तियाँ बताए थे मैकडूगल साहब, उस इसके बारे में इसमें हम लोग पूरी डिटेल्स में पढ़ेंगे इसके बाद। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है मैकडूगल के द्वारा चौदह मूल प्रवृत्तियाँ दी गई थी, यानी संवेग की जो चौदह प्रकार की संवेग होती है उसकी मूल प्रवृत्तियाँ कितनी दी गई थी? चौदह मूल प्रवृत्तियाँ बताई गई थी मैकडूगल के द्वारा। देखिए दोस्तों यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कथन से। वुडवर्थ जो कहे थे संवेग के बारे में कथन क्या कहे थे? संवेग व्यक्ति का उत्तेजित दशा है। किसके द्वारा कहा गया था? वुडवर्थ के द्वारा कहा गया था। क्या कहा गया था? संवेग व्यक्ति का उत्तेजित दशा है। किसके द्वारा कहा गया था? वुडवर्थ। इसी तरह क्वेश्चन पूछता है कि संवेग व्यक्ति का उत्तेजित दशा है किसका कथन है, तो आप लोगों को ऑप्शन में वुडवर्थ जैसे ही मिलेगा, वुडवर्थ मार दीजिएगा। चलिए यहाँ पर देखते हैं जर्सील्ड, यह कथन भी इम्पोर्टेंट है। तो जर्सील्ड साहब कौन सा कथन कहे थे? किसी भी प्रकार के आवेश आने भड़क उठने तथा उत्तेजित हो जाने की अवस्था को संवेग कहते हैं। यानी क्या कहे थे जर्सिल्ड साहब कि किसी भी प्रकार के आवेश आने, यानी आवेश आ गया, क्रोध जिसको कहते हैं, भय, प्रेम, ये सब भड़क उठने, जैसे क्रोध में भड़क उठते हैं लोग, तथा उत्तेजित हो जाने, जैसे ही क्रोध आएगा तो क्या होगा, उत्तेजित हो जाते हैं लोग, इसी अवस्था को क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं। उसी प्रकार मैकडूगल साहब, यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तो सबसे बेहतर अगर बोले होंगे मैकडूगल साहब जब चौदह मूल प्रवृत्तियाँ दिए थे तो यह सबसे बेहतर भी कथन बोलेंगे। तो सबसे बेहतर कथन कौन सा है, संवेग प्रकृति का हृदय है। किसने कहा था, मैकडूगल साहब ने कहे थे। इसको भी इस तरह आप लोग याद रखें, संवेग प्रकृति का क्या है, हृदय है। हृदय यानी हृदय से मैकडूगल साहब आप लोग जोड़ लीजिएगा। मैकडूगल साहब जो कहे थे संवेग प्रकृति का हृदय है। चलिए गेट साहब क्या कहे थे, गेट साहब कहे थे संवेग वे घटनाएं हैं जिससे मनुष्य अशांत या उत्तेजित हो जाता है। गेट साहब बोले थे कि संवेग जो इमोशन जो है वह घटना है जो मनुष्य या तो सर सिर्फ अशांत हो जाएगा या उत्तेजित हो जाता है, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं। किसके द्वारा कहा गया था, गेट्स के द्वारा। अब ये भी क्वेश्चन रॉस महोदय से बनता है कि संवेग चेतना की वह अवस्था है जिसमें संज्ञानात्मक तत्व की प्रधानता होती है, यानी संज्ञानात्मक तत्व की प्रधानता किसके द्वारा, रॉस के द्वारा कहा गया था। यहाँ पर देखिए संवेग चेतना की वह अवस्था है जिसमें संज्ञानात्मक तत्व की प्रधानता होती है, किसके द्वारा कहा गया था, रॉस महोदय के द्वारा। आपको इसको जरूर चलिए मूल प्रवृत्तियाँ जो दिए थे मैकडूगल साहब उसी के बारे में देखते हैं। संवेग जो है आश्चर्य, आश्चर्य की मूल प्रवृत्तियाँ क्या दिए थे, जो संवेग, संवेग कौन सा है, इधर संवेग है, इधर मूल प्रवृत्तियाँ जो मैकडूगल साहब दिए थे। आश्चर्य जो होता है मैकडूगल साहब ने उसका मूल प्रवृत्ति क्या बताए थे कि इसको कहते हैं जिज्ञासा, यानी आश्चर्य का जिज्ञासा, यानी जैसे ही आश्चर्य, अरे आश्चर्य हुआ यानी जिज्ञासा उत्पन्न हो गई। उसी तरह भय या डर, भय या डर का मूल प्रवृत्ति क्या होगा, पलायन। जैसे ही आप, जैसे कि आप लोग जान देखते होंगे, जैसे ही आप लोगों को कहीं जाते होंगे अकेले डर लगता होगा, जैसे ही डर या भय लगा तो वहाँ से सोचेंगे कि जल्द से जल्द पलायन करें, वहाँ से भाग जाएं। ये ट्रिक से आप लोग याद रखिएगा। अकेलापन, तो अकेलापन यानी इसका उल्टा कीजिए सामूहिकता, जहाँ अकेलापन आएगा वहाँ पर सामूहिकता। तो अकेलापन की मूल प्रवृत्तियाँ क्वेश्चन इसी तरह पूछता है कि अकेलापन की मूल प्रवृत्तियाँ क्या है, सामूहिकता, आश्रय का जिज्ञासा, डर या भय का पलायन। इसी तरह संवेग क्रोध है, तो क्रोध का मूल प्रवृत्ति क्या होगी, युवित्सा, युवित्सा होगी। तो श्रेष्ठता की भावना, श्रेष्ठता की भावना संवेग है, इसकी मूल प्रवृत्तियाँ क्या होगी, आत्म गौरव, यानी श्रेष्ठता, यानी जब हम श्रेष्ठ की भावना उत्पन्न होगी तो यानी अपने अंदर क्या होती है, आत्म गौरव होती है। आप लोग इस तरह याद रखिएगा ठीक से।
स्वामित्व की भावना, जब स्वामित्व की भावना होगी तो क्या होगी? संचय प्रवृत्ति यानी इकट्ठा करना होगा, इसका मूल प्रवृत्ति है। आत्महीनता की भावना जो संवेग है, इसकी मूल प्रवृत्ति क्या होगी? दैन्य या दीनता। यहाँ पर आत्महीनता, दीनता, हीनता, दीनता, नता, नता यहाँ पर आएगा, तो यानी इसे आप लोग जोड़कर याद कर लीजिएगा ठीक से। इसी प्रकार देखिए घृणा, घृणा का क्या होगा? प्रतिकर्षण या निवृत्ति, यानी जैसे किसी किसी से क्या होता है, किसी व्यक्ति से आप लोगों का घृणा हो गया तो उसका उल्टा कीजिए, नहीं उससे क्या होता है? प्रतिकर्षण, उसके पास हम प्रतिकर्षित हो गए, यानी घृणा हो गया, प्रतिकर्षण हो गया, निवृत्ति उसी को कहते हैं प्रतिकर्षण या निवृत्ति। तो घृणा संवेग है, इसका मूल प्रवृत्ति क्या हो जाएगा? प्रतिकर्षण या निवृत्ति। उसी प्रकार कष्ट जो है संवेग है, इसकी मूल प्रवृत्ति क्या होगी? शरणागत, यानी शरणागत यानी कष्ट होगी। मान लीजिए अब आप लोगों को बहुत ज़्यादा कष्ट होने लगा तो कहाँ चले जाएंगे? भगवान के शरणागत में चले जाएंगे। इस तरह ट्रिक से याद रखिएगा। कामुकता, कामुकता का यानी काम वासना। यहाँ पर देखिए हंसना या आमोद, हंसना या आमोद जो होती है संवेग होती है, इसका क्या होती है? हंसना या आमोद का मूल प्रवृत्ति क्या होगी? हरास होगी। यानी जब मान लीजिए खूब हंस रहे हैं, खूब आमोद में है, मस्ती में है, तो क्या होगी? शरीर का एनर्जी हरास होगी। ट्रिक से याद रखिएगा, यानी हंसना, आमोद या हरास। तो हंसना आमोद का मूल प्रवृत्ति हरास हो जाएगा। भूख का, भूख का क्या होगा? भोजन अन्वेषण। यहाँ पर तो सी दिखाई दे रहा है, भूख से क्या होता है? भोजन, यानी भोजन अन्वेषण। इसी प्रकार आगे देखिए, यहाँ पर देखिए तेरह कह रहा है शिशु रक्षा, यह जो मूल प्रवृत्तियां है वात्सल्य स्नेह, वात्सल्य स्नेह क्या है? संवेग है। यह क्या है? संवेग है। वात्सल्य स्नेह जो है संवेग है, इसकी मूल प्रवृत्तियां क्या होगी? शिशु रक्षा या संतान की कामना करना। चलिए देखते हैं यहाँ पर सृजनात्मकता की भावना। देखिए यहाँ पर सृजनात्मकता की भावना, तो सृजनात्मक की भावना जो संवेग है इसकी मूल प्रवृत्ति क्या होगी? रचनात्मकता, यानी रचनात्मकता होगी। चौदह देखिए सृजनात्मकता की भावना रचनात्मकता। देख जीन पियाजे जो दिए थे सृजनात्मकता का सिद्धांत, उसी को रचनात्मकता का सिद्धांत कहते हैं। तो आप लोग इस तरह ट्रिक से याद रखिएगा, सृजनात्मकता या रचनात्मकता। तो कैसा लगे वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।